Hello friend, welcome to my channel. फिर से Cook with Banaja में आप लोग को बहुत बहुत स्वागत है। और ये आज मैं एक बहुत ही स्पेशल डिश लेके आई हूँ, वो भी कड़कती हुई ठंड में पीठा खाने का मज़ा बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। और इसका क्रिस्पनेस देखिए बहुत ही कड़क भी बना है, अंदर से बहुत नरम, खाने में बहुत ही बढ़िया बना था। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना और ये गुड़ और तिल का Arsa pitha आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा एक बार। और यहाँ पर देखिए पीठा हमारा बहुत ही परफेक्ट बना है और खाने में भी बहुत टेस्टी। और इसको मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, देखिए इसका आवाज़ आप सुन सकते हैं। तो एक बार इस तरह से आप लोग ज़रूर बनाएगा। ये बहुत ही स्पेशल इसलिए है क्योंकि माघ के महीने में उड़ीसा के तरफ हर किसी के मायके से ये पीठा आता है, तो इसलिए स्पेशल है। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी रेसिपी। यहाँ पर मैंने चावल के आटा बना लिया है। चावल को दो घंटे के लिए भिगो के रखा था, उसके बाद मैं इसका आटा बना लिया है। देखिए मुट्ठी बनाने से इसकी मुट्ठी बनना है, इसको ड्राई मत कीजिएगा। जब इसका आटा बनाएगा तभी इसको तुरंत ही पीठा बना लेना है। और यहाँ पर ले रही हूँ मैं सफ़ेद तिल और दो इलायची को कूट के ले लिया है और थोड़ा सा ही अदरक को मैंने कूट के ले लिया है। और यहाँ पर ले लिया है मैंने मेल्टेड वाला गुड़, क्योंकि इसी गुड़ से पीठा थोड़ा कड़क बनता है, बहुत ही अच्छा बनता है। और यहाँ पर ले रही हूँ मैं आधा नारियल को मैं यहाँ पर ग्रेट करके ले लिया है। तो चलिए इसकी रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले लिया है। कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें आधा कप के लगभग मैंने डाल दिया है पानी। अब इसमें मैं ऐड कर दूंगी गुड़। देखिए आप अगर जो गुड़ वाला गुड़ मिलता है ना मार्केट से, उससे पीठा बनाएंगे तो पीठा थोड़ा सा नरम बनेगा, लेकिन इस गुड़ से पीठा बिल्कुल परफेक्ट बनता है, बहुत ही अच्छा बनता है और कड़क बनता है। तो देखिए गुड़ हमारा बिल्कुल मेल्ट हो चुका है और अच्छे से उबल आ चुका है। इसको बहुत सावधानी से पकाना पड़ता है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा ही नमक ले रही हूँ, बिल्कुल एक पिंच के बराबर। और यहाँ पर अदरक और इलायची को मैं डाल दूंगी। अदरक और इलायची डालने से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है, तो ज़रूर डालिएगा। अब इसको अच्छे से मिलाएंगे, अब इसको अच्छे से पकने देंगे। यहाँ पर ले रही हूँ एक पिंच से भी कम ले रही हूँ मैं खाने वाला सोडा, ज़्यादा मत डालिएगा वरना ये तेल बहुत सूख कर लेगा और खाने में भी बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा, तो थोड़ा सा ही डालिएगा। आप देखिए गुड़ से हमारा अच्छे से उबल भी आ रहा है। अब इसको पकना है एक दो मिनट के लिए। अब देखिए गुड़ में कितना अच्छा सा प्यारा सा कलर भी आ चुका है। अब देखिए चेक लग, चेक कर लेते हैं हमारा गुड़ अच्छे से पका कि नहीं। अब देखिए अंगुली के द्वारा मैं दिखा रही हूँ, गुड़ से हमारा तार बनना है, इसका मतलब हमारा गुड़ परफेक्ट बना है। अब यहीं पर मैं डाल रही हूँ नारियल। नारियल चाहे तो आप स्किप कर सकते हैं।
अब सारी चीज़ को अच्छे से मिला देंगे। अब यहीं पर मैं डाल दूँगी चावल का आटा। अब इसको एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा डालना है, वरना पता नहीं चलेगा कब ज़्यादा टाइट बन जाएगा तो पीठा हमारा अच्छा नहीं बनेगा। अब देखिए इसको धीरे धीरे ऐसे ही मिलाते रहेंगे। फ्लेम बिल्कुल ही लो रखना है, हाई नहीं करना है। अब इसको थोड़ा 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 हम मिलाते रहेंगे। ये पीठा बहुत ही आसानी तरीके से बन जाता है। अगर इसका थोड़ा सा भी मिश्रण गड़बड़ हो गया तो पीठा पूरा बर्बाद हो जाएगा, तो ध्यान से कीजिएगा। यहाँ पर देखिए हमारा आटा मैंने सारा डाल दिया है और यहाँ पर थोड़ा सा और आटा लगेगा तो इसको मैं अच्छे से मिला दूँगी। ज़्यादा पतला रखेंगे तो ये तेल बहुत सूख लेगा और खाने में बहुत कड़क हो जाएगा पीठा, तो अच्छा नहीं लगेगा। अगर ज़्यादा आप गाढ़ा कर दोगे तो पीठा बहुत ही टाइट बनेगा, तो इसलिए इसका मिश्रण परफेक्ट होना चाहिए। आप देखिए इसी तरह से बिल्कुल हमको रखना है। अब इसको हम निकाल लेते हैं दूसरे प्लेट पे। अब इसको थोड़ा सा ही ठंडा करने देंगे, ज़्यादा नहीं। इसी तरह से हमारा डो होना चाहिए। अब यहीं पर मैं दोनों हथेली में तेल लगा लूँगी। अब थोड़ा थोड़ा डो लेके इसको राउंड शेप दे देंगे और पीठा बहुत ही झटपट बन जाता है। अब एक बार जब बना लोगे तो आप बहुत दिनों तक, मतलब एक महीने तक आप खा सकते हो, कोई भी ख़राब नहीं होगा, बहुत अच्छे से बन रहता है। अब इसको हम तेल में थोड़ा सा डिप करके रख देंगे। इसी तरह से इसको गोल शेप दे देंगे और तेल से थोड़ा सा दबा लेंगे। अब इसको रख देंगे। अब इसको झटपट बनाना पड़ता है, वरना इसका डो अगर सूख जाएगा तो अच्छा नहीं बनेगा, पीठा थोड़ा सा साइड से फट जाएगा। तो इसको इस, आप बनाते रहिए, अब वहाँ छानते रहिए। एक साथ बना के मत छानिएगा क्योंकि साइड से फट जाएगा तो अच्छा नहीं रहेगा। आप बनाते हुए छानते जाइए। अब मेरा हो गया, मैं इसको छान लेती हूँ, बाद में और सारे मैं बना लूँगी। अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, प्लीज़ फ्रेंड प्लीज़। और यहाँ पर देखिए मैं थोड़ा सा इसको दबा लूँगी, अब इसको तेल में छोड़ दूँगी। यहाँ पर फ्लेम हमारा मीडियम होना चाहिए, वरना हमारा जो दिए है ना सफ़ेद तिल वो जल जाएगा तो पीठा में अच्छा नहीं लगेगा। तो इसको मीडियम फ्लेम में ही रखना है। देखिए पीठा हमारा कैसे अच्छे से फूल रहा है।
देख सकते हैं आप लोग, बहुत ही बढ़िया फूल रहा है, पीठा बहुत ही बढ़िया बना था। तो इस कड़कती ठंड में एक बार इस तरह से बनाइए और एंजॉय कीजिए। एक महीने तक आप स्टोर करके रखिए और बच्चे लोग को निकाल के देते रहिए शाम या सुबह। इसी तरह से हम सारे पीठा को ऐसे ही तल लेंगे। थोड़ा सा हाथ में दबा के इसको डाल देंगे तो हो जाएगा हमारा पीठा। देखिए फूल रहा है बहुत बढ़िया से। इसी तरह से मैंने सारे पीठा को तल लिया है। arisha, आप कोई भी कह सकते हैं पीठा arisha जो भी। प्लीज़ फ्रेंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और लाइक करना भी मत भूलिएगा। देखिए हमारा पीठा सारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से बना है। अगर आपका कोई सजेशन हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट के थ्रू ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए धन्यवाद, thank you. फिर मिलते हैं ऐसे ही न्यू वीडियो के साथ और ऐसे ही मैं चलती हूँ मेरे पीठा को एंजॉय करने के लिए। तब तक के लिए thank you.